नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। साइलेंट किलर के नाम से मशहूर आईएनएस करंज पनडुब्बी आज नौसेना के जंगी बेड़े में शामिल हो गई है। आपको बता दें कि यह पनडुब्बी बिना किसी आवाज के दुश्मन को उसके इलाके में घुसकर तबाह कर देती है। नौसेना की मुंबई स्थित पश्चिमी कमान के मुख्यालय में सैन्य परंपरा तहत करंज को जंगी बेड़े में शामिल किया गया है। फ्रांस की मदद से आईएनएस करंज को मझगांव डॉकयार्ड ने तैयार किया है। यहां आपको बता दें कि इससे पहले स्कॉर्पियन क्लास की कलावरी और खंडेरी भी जंगी बेड़े में शामिल हो गई है, जबकि बाकी चौथी पनडुब्बी के समुद्री ट्रायल चल रहे हैं। पांचवी पनडुब्बी वागीर को भी लॉन्च कर दिया गया है। यहां हम आपको यह भी बता दें कि आईएनएस करंज कलावरी क्लास की तीसरी सबमरीन है। ये पनडुब्बी 221 फुट लंबी, 40 फुट ऊंची, गहराई 19 फुट, 1565 टन वजनी है। इसमें मशीनरी सेटअप इस तरह से किया गया है कि इसमें लगभग 11 किलोमीटर लंबी पाइप फिटिंग है। लगभग 60 किलोमीटर की केबल फिटिंग की गई है। स्पेशल स्टील से बनी सबमरीन में हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ है, जो पानी के अधिक गहराई में जाकर काम करने की क्षमता रखती है। करंज पनडुब्बी 45 से 50 दिन तक पानी में रह सकती है। स्टील्थ टेक्नोलॉजी से यह रडार की पकड़ में नहीं आता। यह किसी भी मौसम में कार्य करने में सक्षम है। आईएनएस करंज के भीतर 360 बैटरी सेल्स है। प्रत्येक बैटरी सेल्स का वजन 750 किलो के करीब है। इन्हीं बैटरियों के दम पर आईएनएस करंज पैंसठ सौ नॉटिकल माइल्स यानी करीब 12,000 किलोमीटर का रास्ता तय कर सकता है। इसके भीतर दो 1250 के डब्ल्यू डीजल इंजन है। यह सबमरीन 350 मीटर तक की गहराई में भी जाकर दुश्मन का पता लगाती है। अगर हम इसके टॉप स्पीड की बात करें तो ये 22 नोट्स हैं। इस सबमरीन को साइलेंट किलर भी कहा जा सकता है कि इसके भीतर एडवांस हथियार हैं जो युद्ध जैसे समय में आसानी से दुश्मनों के छक्के छुड़ा सकता है। जैसे सबसे जरूरी इसके पीछे के हिस्से में मैग्नेटिज्ड प्रोपलेशन मोटर है, जिसकी तकनीक को फ्रांस से लिया गया है। इसकी वजह से इसके अंदर से आने वाली आवाज को बाहर नहीं जाने दिया जाता है। इससे दुश्मन के खोजी हवाई जहाज हो या सबमरीन या वॉर वेसल्स को इसकी जानकारी ठीक से नहीं मिल पाती है।
इससे पकड़ में आए बिना हमला करना उचित होता है। आईएनए करंज दो पेरिस्कोप से लैस है। इस सबमरीन के ऊपर लगाए गए हथियारों की बात की जाए तो इस पर छह टोरपीडो ट्यूब्स बनाई गई हैं, जिनसे टोरपीडोज को फायर किया जाता है। इसके अलावा इनमें एक वक्त में या तो अधिकतम 12 टोरपीडोज आ सकते हैं या फिर एंटी शिप मिसाइल एस एम इसके साथ ही माइंस भी ये सबमरीन बिछा सकती है। सबमरीन में कौन कितनी संख्या में रखा जाएगा ये इस बात पर निर्भर करता है कि वो कौन से मशीन पर जाने वाला है। सबमरीन में लगे हथियार और sensor high technology combat management system से जुड़े हैं। सबमरीन में अन्य नौसेना के युद्धपोत से संचार करने की सभी सुविधाएं मौजूद है। यह पनडुब्बी हर तरह के वॉरफेयर, एंटी सबमरीन वॉरफेयर और इंटेलिजेंस को इकट्ठा करने जैसे कामों को भी बखूबी अंजाम दे सकती है। इस सबमरीन पर करीब 40 लोगों का क्रू एक साथ काम कर सकता है, जिसमें 8 से 9 अफसर होते हैं। सबमरीन में जगह कम होने के कारण कई बातों का ध्यान रखना पड़ता है। सबमरीन में किचन को गैली कहा जाता है। यहाँ खाना बनाने में भी काफी सावधानी बरतनी पड़ती है। खाना बनाते वक्त यहाँ छोंका नहीं लगा सकते क्योंकि धुएं को बाहर जाने का रास्ता नहीं मिल पाता। इसके अलावा जवानों के सोने के लिए अलग-अलग कंपार्टमेंट होते हैं। सबमरीन पर हर डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी कुछ खास लोगों पर होती है। जैसे अगर टोरपीडो को फायर करना है तो उसके लिए खास तौर पर एक शख्स होता है। टोरपीडो फायर करने से पहले कम्युनिकेशन के लिए एक खास शख्स जिम्मेदार होता है। कॉम्बैक्ट के लिए एक अलग टीम होती है। इसी तर्ज पर मोटर और टेक्निकल चीजों के लिए अलग-अलग लोग होते हैं।
ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, EDC, IDC free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।